सल्ट का सियासी अखाड़ा हुआ और रोचक बीजेपी और कॉंग्रेस में आमने सामने की टककर 2017 की तरह ही रोचक हो रहा उपचुनाओ का रड उत्राखंट विधान सभा का सेमी फाइनल है ये उपचुनाओ जो जीतेगा सल्ट उसी का पल रहोगा आगामी चुनाओ में भारी उत्राखंट की सल्ट विधान सभा पर सियासी पारा एकदम हाई दिखाई दे रहा है बीजेपी अपने कबजे को बरकरार रखने के लिए जी तोड मेहनत कर रही है तो वही कॉंग्रेस भी बीजेपी से ये सीट छीनने के लिए जोर आजमाईश में लगी है दोनों ही दलों की तैयारी पुखता दिखाई दे रही है ऐसे में आए नजर डालते हैं मौजूदा सियासी हालातों पर और जानते हैं कि कौन सल्ट का बादशाह बन सकता है बीजेपी सल्ट में सिंपथी वोट के सहारे है सिंपथी के सहारे बीजेपी फतह हासल करना चाहती है बीजेपी ने सुर्गे सुरेंद्र जीना के भाई महिश जीना परदाओं खेला है कॉंग्रिस ने 2017 के बाद फिर गंगा पंचॉली को टिकट दिया है मुख्य मुकाबला इस बार भी 2017 की तर्ज पर ही दिख रहा है बीजेपी और कॉंग्रिस के बीच सीधा मुकाबला दिखाई दे रहा है मतदाताओं की संख्या में बीते चार सालों में बहुत अंतर्म नहीं आया है बीते चुनाओं में जहां सल्ट विधान सभा में 95,158 वोटर थे वहीं अम मतदाताओं की संख्या 95,241 हो गई है बीजेपी को 21,581 वोट मिले थे कॉंग्रिस को 2017 विधान सभा चुनाओं में 18,677 वोट मिले थे उम्मीदवारों की लिहाज से 2017 में 10 दाविदान मैदान में थे इस बार इनकी संख्या घटकर 7 जरूर हो गई है 2017 में भुवन जोशी तीसरे नंबर पर रहे थे और उन्हें मात्र 689 वोट मिले थे हाला कि मौदूदा वक्त में बीजेपी और कॉंग्रिस दोनों ही जीत का दावा कर रहे हैं लेकिन अगर हकीकत देखी जाए तो सब कुछ मतदाताओं पर ही निर्वर करता है कॉंग्रिस से राजसाबा सांसत प्रदीप टम्टा का कहना है कि जादातर हाला 2017 के जैसे ही हो लेकिन इस बार चुनाव परिडाम 2017 से उल्टे रहेंगे ऐसे में आईए जानते हैं कि मतदाताओं का मूड क्या कहता है मतदाताओं में बीजेपी के नित्रत परिवर्तन से कुछ हद तक नाखुशी है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मतदाता कॉंग्रेस के साथ है कॉंग्रेस की उम्मीदवार के एलान से पहले की खीचतान भी जहन में है कॉंग्रेस की गुटबाजी यहां कॉंग्रेस का खेल बिगार सकती है सीम तीरस सिंग रावत के बयानों का असर बीजेपी के खिलाफ दिखता है रोजगार का मुद्दा सल्ट विदान सभा उप्चुनाओं में चाया हुआ है पुरानी सरकार के कुछ फैसलों का असर भी बीजेपी के खिलाफ दिख रहा है हाला कि अभी कौन जीतेगा कहना मुश्किल ही दिखाई देता है क्योंकि सहमती और असहमती का दोर बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों के साथ है बीजेपी सांसद अजय भट का कहना है कि उनकी पार्टी सल्ट उप्चुनाओं तो भारी मतों से जीते ही रही है कॉंग्रेस का दावा है कि नतीजे 2017 से ठीक उल्टे आएंगे लेकिन मतुदादक इसके साथ है ये तभी पता चलेगा जब नतीजे सामने आएंगे फिलहाल तो सल्ट विधान सभा में सियासी शोर जम कर सुनाई दे रहा है विरो रिपोर्ट मीडिया हल चल